तालुक जितना भी मजबूत हो हमेशा राप्तों का मोहताज होता है एक बात हमेशा याद रखना आइना जब भी उठाया करो पहले देखा करो फिर दिखाया करो इनसान अपनी ओकात या तो हमारे बुरे वक्त में दिखाता है या तो खुद के अच्छे वक्त में दिखाता है सबसे ज़्यादा गुसा तब आता है जब कोई खुद गलत होकर भी हमें गलत साबित करने की कोसिस करता है मैंने लोगों में बुराया ढोंडनी बंद कर दी है जब से मैंने खुद में बुराया तलास की इनसान बुरा तब बनता है जब उसकी अच्छाई का बहुत से लोग नाजाईस फाइदा उठा चुके होते है दूसरों के अलफाज लेजे और रवये का सिखवा तो हम सब करते है लेकिन अपने अलफाज लेजे और रवये का हमें एहसास तक नहीं होता रिष्टे एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए होते है एक दूसरे को इस्तमाल करने के लिए नहीं फाइदा बहुत गिरी हुई चीज है लेकिन लोग उठाते बहुत है नादा मत के चिरागों से बदल जाती है तक्दीरे अंधेरी रात के आशुक खुदा से बात करते है किसी नैकी को मामूली ना समझे सायद वो आपकी मगफिरत का वसीला बन जाए अपनी अच्छाई को साबित ना करो वक्त एक दिन खुद ही साबित कर देगा है अजीब चीज ये सराफत भी इसमें सर भी है और आफत भी उस मुस्तक्पिल के लिए आप इतने परहसान होते हैं हो सकता है आप उसमें हो ही नहीं मेरे एबों का जो जिकर करे थोड़ी अपनी कबर की भी फिकर करे मेरी पीट पीछे बाते करने वाले लोग अपसोस अभी तक मुझसे पीछे ही है अकल छोटी हो जाए तो जुबान लंबी हो जाती है दुनिया की सबसे जादा दूख देने वाली चीज घुर्बत है क्योंकि उसमें सब रिष्टे तूट जाते है इतना खाया ना था नमक तेरा जितना छड़का है तुने जखमों पे मेरे मेरे किस सारे बजार उच्छा ले उसने जिसका हर एब दुनिया से छुपाया मैंने जो कभी जहन तक तसलीम था वो नजरों तक से गिर गया है वो बता रहा है हद में रहो जो खुद अपनी हद से गुजर गया है ठोकर लगने का मतलब ये नहीं के आप चलना छोड़ दे इसका मतलब ये है के आप संबल के चले किसी की गलतिया ढूंडना बुरी बात नहीं लेकिन सुरुवात खुद से होनी चाहिए जिन्दगी में इतने बुरे लोग मिले के अब तो अच्छे भी बुरे लगने लगे है जब वक्त बुरा हो तो अपने भी आजमाने लगते है बच्चे बड़ों को समझाने लगते है नए अमीरों के घर भूल कर भी मत जाना हर एक चीज की कीमत बताने लगते है जिनको खुर्पत की वज़ा से हम साधियों में नहीं बुलाते वो सबसे पहले हमारे जनाजे में सरिक होते है मैं कौन हूँ ये जान करके मैं क्या हूँ मैं रो पड़ा हम सब पठे लिखे तो हो गए है लेकिन अपसोस के साथ कहना पड़ता है कि अब तक हम इनसान नहीं बने मौत जिन्दगी का सबसे बड़ा नुकसान नहीं होता सबसे बड़ा नुकसान तो जिन्दगी में रहते रिष्टों का खतम हो जाना है हम पर उत्रे है होसले कमाल के दुस्मन मुंतजर ही रहे हमारे जवाल के मेरी लिखी हर बात को कोई समझ नहीं पाता क्योंकि मैं एहसास लिखता हूँ और लोग अलफाज पढ़ते हैं एक बात हमेशा याद रखना चार दिवारी की सियासत करने वाले लोग रिष्टों के चार टुकडे कर देते हैं जिनकी नजरों में किसी की कोई ओकात नहीं होती वोही लोग अपनी असल ओकात दिखाते हैं धोका कोई एक देता है और नफरत सबसे हो जाती है तुम्हें मालूम है मैं सतरंज क्यों नहीं खेलता क्योंकि दुस्मन को मैं सामने बिठाता नहीं और अपनों के साथ मुझे चाल चलना आता नहीं छुपी बातों के खस्ते कागज संभाल रखना हिसाब होगा कभी कभी अपने खिलाब बाते खामोसी से सुन लो और जवाब देने का हथ वक्त को दे दो कौन कहता है कि खुदा नजर नहीं आता एक वोही तो नजर आता है जब कुछ नजर नहीं आता सही गलत का फैसला खुदा पर छोड़ दो तुम इंसान हो इंसानियत पर जोर दो बदला लेने वालों से मट डरो बलके माफ करने वालों से डरो क्योंकि उनका बदला खुदा खुद लेता है गुनेगार तो सायद मांगले माफी इसा पारसाओ का मुस्किल होगा मुझे माफ करना खुदाया कुछ लोग मुझसे माफ नहीं होंगे